दोस्तों आज हम बात करेंगे कि कुशिनगर एयरपोर्स से अरब कंट्री में जाने का कर्च कितना आएगा या कुशिनगर एयरपोर्स से अरब देशों में जाने का कर्च कितना आएगा शुरू करते हैं दोस्तों, कोशिनगर इंटरनेशनल टेयरपोर्स से शुरू कोने वाली इंडिगों की दुबई फ्लाइड की जाने की तिकत सस्ती है और वापिस आने की मांगी जाने क्यों फ्लाइड की सप्ता से अधिक सीटें उप हो गई है जबकि लोटनी की तिकत लगतार मांगी हो रही है Make My Trip और गोई भीगो इन आन्लाइन साइटों पर दुबई जाने वाली फ्लाइड का टिकत 10,477 रुपे का है जबकि चंडिगर आने वाली फ्लाइड का टिकत इनहीं साइटों पर 16,177 रुपे का है यहां से दुबई के लिए चंडिगो की फ्लाइड में 180 सीटे है कुशिनगर इंटरनेशनल पेरफोर से दुबई जाने वाली जो पहली नानिश्था फ्लाइड है चंडिगर से दुबई जाने के लिए 3 गंटे 35 मिनत का समय लगेगा दुबई जाने वाली फ्लाइड में यत्रियों को दिली भूमकर नहीं जाना परेगा इसे से लोगों का आद घंटे का समय बचेगा दुबई की फ्लाइड के बाद लोग बेंका और सिंगापोर की फ्लाइड के शिटिउल जारी होने का इंतजार कर रहे है अगर यह फ्लाइड सीडे चंटिगर से जाएगी तो यत्रियों का समय बचेगा दुसरी बाती है दोस्तों 6,000 रुपए से श्रू होगा था टिकट फाइड स्टार ट्रैवल एंड मनी के माली के एल बंसल ने बताया कि रभिबार को जब टिकट की फिकरी शुरू होई तो दुबई जाने और आने के टिकट 6,000 रुपए के मिल रहे थे लेकिन दो गंटे बाद ही टिकट करेट बढ़ गया दो अबस्त को दुबई जाने का टिकट 10,487 रुपए का और वापस आने का टिकट 16,188 रुपए का हो गया बंकक और सिंगापूर्टी फ्लाइट के टिकट की विकरी की उमीद सेक्टर 17 इस्थित शितल ट्रैवल के विनित शर्मा ने बताया कि अगर गुदवार को सुनवाई के दौरान एर इंडिया की ओर से बैंककॉप और सिंगापूर्टी फ्लाइट का शेडियूल जारी हो जाता है और तिकट विक्री होगी तो शहर से पंजाब, अर्याना, हिमाचल के अत्रियों को हावाई सबर करने में आसानी होगी हाई कोट में बुदवार को एर इंडिया और इंटरनेशनल एर पोर्ट आत्रिटी की ओर से जवाब दात्री किया जाएगा इसमें इंटरनेशनल फ्लाइटें चलाने जाने का शेडियूल जारी हो सकता है पाच हजार किलो मीटर तक का सफर ठेकरने वाली विमानन कंपनिया अगर इंटरनेशनल फ्लाइटें लिए आवेदन करेंगी तो उन्हें इंटरनेशनल एर पोर्ट से उडान बरने की अनुमतित दी जाएगी विडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने बाद से बिल आइकन को प्रेस करना नो भूले हैं ठैंक्स फार वाचिंग